वेल, हम में से सारे के सारे लोग फ्यूल तो डलवाते हैं अपने व्हीकल्स पे, लेकिन जब आप फ्यूल डलवा रहे हैं तो कितना अच्छा लगता है जब आपको कैशबैक भी मिल जाए आपके credit card पे। तो वही सारे credit cards के बारे में जानेंगे, the best credit card for your fuel transactions of 2023। Just in case if you are new then consider subscribing to the channel. सीधा शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। आइए, सबसे पहला कार्ड हमारा S B I B P C L Octane credit card. Joining fees की बात करें तो चौदह सौ निन्यानवे रुपये आपको देना पड़ता है एंड रिन्यूअल फीस भी आपको इतने ही देनी पड़ती है प्लस टैक्स ऑफ कोर्स। साथ के साथ ही अगर आप नहीं चाहते रिन्यूअल फीस देना तो आपको एक साल के अंदर अंदर दो लाख रुपए का खर्चा करना पड़ता है इस कार्ड के जरिए, which I am not sure कि मैं अगर होता तो कर पाता। इसके साथ ही छह हज़ार रिवॉर्ड पॉइंट्स आपको देखने को मिलता है जिनकी वैल्यू बनती है पंद्रह सौ रुपए। तो एक तरह से जितने का आप कार्ड ले रहे हैं उतने का आपको रिटर्न मिल रहा है। द गुड थिंग इज कि आप यहाँ पे seven point two five percent का रिटर्न या आप कह सकते हैं कैशबैक जनरेट कर सकते हैं पर्टिकुलरली ऑन फ्यूल transactions पे। जी हाँ, यहाँ पे हर एक सौ रुपए पे आपको पच्चीस रिवॉर्ड पॉइंट्स देखने को मिलते हैं और एक जो रिवॉर्ड पॉइंट है उसकी वैल्यू है पच्चीस पैसा। साथ के साथ ही अगर आप फ्यूल के अलावा किसी और कैटेगरी में शॉपिंग करते हैं तो हर एक सौ रुपए पे आपको दस रिवॉर्ड पॉइंट जो है वो देखने को मिलते हैं। ध्यान देने वाली बात यह है कि यहाँ पे आपको पच्चीस सौ रिवॉर्ड पॉइंट्स का ही एक्युमुलेशन देखने को मिलता है एक बिलिंग साइकिल पे, मतलब पच्चीस सौ रिवॉर्ड पॉइंट्स तक ही आप अपने पॉइंट्स को इकट्ठा कर सकते हैं, उसके आगे नहीं कर सकते हैं। इसी के साथ ही वन परसेंट का आपको फ्यूल सरचार्ज वेवर देखने को मिलता है। बहुत सारे लोग ना नहीं समझते क्या होता है, क्या इंग्लिश का टर्म है। देखिए मैं समझा देता हूँ आपको। फ्यूल सरचार्ज वेवर एक ऐसा टर्म है जब हम credit card से फ्यूल डलवाते हैं ना तो फ्यूल पर एक्स्ट्रा खर्चा वन परसेंट का देना पड़ता है हमें, तो वो वेव ऑफ हो जाता है, उसे ही हम कहते हैं फ्यूल सरचार्ज वेवर। अब फॉर एग्जाम्पल मैं हज़ार रुपये का पेट्रोल डलवाता हूँ अपने व्हीकल में, तो वन परसेंट निकाले तो दस रुपये बनता है, तो कायदे से तो मुझे दस रुपये देना चाहिए, लेकिन वो वन परसेंट वेव ऑफ हो गया तो मुझे दस रुपये बच रहे हैं। तो इस केस में अगर मैं बात करूं तो जो वन परसेंट का फ्यूल सरचार्ज वेवर जो मुझे मिल रहा है वो चार हज़ार तक की ट्रांजैक्शन तक पे ही मिल रहा है। अगर मेरे जो ट्रांजैक्शन है वो बढ़ जाती है इससे तो मुझे उल्टा पैसा देना पड़ेगा, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। अच्छा, अगर डाउन साइड की बात करूँ तो पिछले एक साल में आपको दो लाख रुपए का खर्चा करना पड़ता है अपने जो एनुअल फीस है उसे वेव ऑफ कराने के लिए। सेकेंडली, अगर आप फ्यूल को छोड़ दें बाकी कैटेगरीज में अगर शॉप करते हैं तो वहाँ पे आपको जो कैशबैक मिलता है एक से डेढ़ परसेंट का ही मिलता है। So you need to keep that in mind कि ये जो पर्टिकुलर कार्ड है एक निश्ड फोकस्ड फ्यूल कार्ड की कैटेगरी में ही आता है। अगले कार्ड का नाम है आईसीआईसीआई का HPCL super saver credit card. जैसे कि नाम से समझ में आ रहा है कि ये सिर्फ एचपीसीएल के आउटलेट्स पर ही चलेगा। सेकेंडली, यहाँ पे आप चार परसेंट का जो रिटर्न है वो जनरेट कर सकते हैं। ज्वाइनिंग फीस पाँच सौ रुपये है और साथ के साथ ही एनुअल फीस की बात करें तो पाँच सौ रुपये। साथ के साथ ही यहाँ पे वेलकम बेनिफिट में आपको दो हज़ार रिवॉर्ड पॉइंट्स देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे हर एक सौ रुपए के स्पेंड पे आपको सोलह पॉइंट्स तो मिलते मिलते हैं, प्लस एचपी ऐप के जरिए आप वन पॉइंट फाइव परसेंट का एक्स्ट्रा रिटर्न भी जनरेट कर सकते हैं। इस कार्ड के भी कुछ डाउन साइड है। डाउन साइड क्या है कि अगर आपका पिछले साल का खर्चा डेढ़ लाख रुपए है तो, तो अच्छा है कार्ड, आपकी जो फीस है वो वेव ऑफ कर देगा बैंक, नहीं है तो नहीं करेगा। सेकेंडली, आपका महीने का खर्चा जो फ्यूल का है पर्टिकुलरली पाँच हज़ार तक होना चाहिए या उससे ज़्यादा भी हो सकता है, तो आपके लिए कार्ड बेनिफिशियल रहेगा। अच्छा दोस्तों, अगर आपका जो खर्चा है महीने का पेट्रोल पे चार से पाँच हज़ार रुपये के बीच में रहता है तो आप ये वाला credit card चुन सकते हैं। उसका नाम है इंडियन ऑयल का एक्सिस बैंक का credit card. ये पर्टिकुलरली सिर्फ और सिर्फ इंडियन ऑयल के आउटलेट्स पे चलेगा, जैसे कि नाम से समझ में आ रहा है। ज्वाइनिंग फीस में पाँच सौ रुपये है और इसकी एनुअल फीस भी पाँच सौ रुपये है, लेकिन वो खत्म कर देता है, वेव ऑफ कर देता है बैंक अगर आप इस credit card के इस्तेमाल से आप पचास हज़ार तक का कोई भी ट्रांजेक्शन करते हैं। अच्छा, सबसे अच्छी बात यहाँ पे ये है कि आपको ट्वेंटी रिवॉर्ड पॉइंट्स हर सौ रुपये के स्पेंड पे देखने को मिलते हैं। इसी के साथ ही जो चार परसेंट का आप कैशबैक जनरेट करेंगे वो एच रिवॉर्ड्स के रूप में आपको देखने को मिल जाएगा। एंड इसी के साथ ही वन परसेंट का फ्यूल सरचार्ज वेवर भी आपको देखने को मिलता है बिटवीन द रेंज ऑफ दो सौ रुपये से पाँच हज़ार रुपये के ट्रांजैक्शन तक। मतलब दो सौ से अगर पाँच हज़ार तक का ट्रांजैक्शन आप करते हैं तो उसके लिमिट के बीच में ही आपको ये वेवर देखने को मिलेगा जो वन परसेंट का रहेगा। तो इफ यू आर समवन जिनका चार से पाँच हज़ार रुपये महीने खर्चा रहता है सिर्फ और सिर्फ फ्यूल का, तो आप इस कार्ड के लिए जा सकते हैं दोस्तों। अगले कार्ड का नाम है H D F C Bharat credit card. पाँच सौ रुपये इसकी ज्वाइनिंग फीस है, रिन्यूअल फीस भी अगेन इसकी पाँच सौ रुपये है और ये वेव ऑफ कर देता है बैंक अगर आप एक साल में पचास हज़ार तक का खर्चा करते हैं। आपको पाँच परसेंट का cashback on your fuel expenses पे देखने को मिल जाता है। साथ के साथ ही ना सिर्फ फ्यूल एक्सपेंसेस पे बल्कि I R C T C के थ्रू आप कोई भी पेमेंट करते हैं, मोबाइल पेमेंट करते हैं, तो वहाँ पे भी आपको पाँच परसेंट का जो है कैशबैक देखने को मिलता है। यहाँ पे एक रिवॉर्ड पॉइंट की जो कीमत है वो एक रुपये रहती है, which is very good thing. साथ के साथ ही यहाँ पे एक परसेंट का आपको फ्यूल सरचार्ज वेवर देखने को मिल जाएगा। मिनिमम वैल्यू चार सौ रुपये होनी चाहिए और ये कैप्ड रहता है मिनिमम एक बिलिंग साइकिल में ढाई सौ रुपये तक। तो अगर आप एक ऐसे बंदे हैं जिनका फ्यूल का खर्चा भी रहता है और आप ट्रेन से ट्रैवल वगैरह करते हैं तो आप एच डी एफ सी के भारत credit card की तरफ जा सकते हैं। अच्छा ऑप्शन है और आपको दो बेनिफिट देखने को मिलता है, one is for petrol and one is for I R C T C और ये बिल पेमेंट्स, फोन के बिल पेमेंट पर। अगले कार्ड का नाम है इंडियन ऑयल का H D F C credit card. Joining fees again पाँच सौ रुपये है एंड एनुअल फीस अगेन पाँच सौ रुपये है, जो कि बैंक हटा देता है अगर आप पचास हज़ार तक का जो है ट्रांजेक्शन करते हैं इस कार्ड के जरिए। Now the good part is कि ये जो कार्ड है नॉन मेट्रो पीपल के लिए है। नाउ द थिंग इज यहाँ पे आप पाँच परसेंट का कैशबैक कमा सकते हैं और यहाँ पे आपको रिवॉर्ड पॉइंट्स नहीं बल्कि फ्यूल पॉइंट्स देखने को मिलते हैं। यहाँ पे जो कैप रहता है पॉइंट्स का वो पहले छः महीने में ढाई सौ पॉइंट्स का रहता है, फ्यूल पॉइंट्स का रहता है, अगले छः महीने में डेढ़ सौ फ्यूल पॉइंट्स का रहता है। तो टोटल एक साल में जो कैप हो गया पॉइंट्स का वो कितना हो गया, चार सौ फ्यूल पॉइंट्स का हो गया। इसी के साथ ही बाकी की कैटेगरीज से भी आप पाँच परसेंट कैशबैक जनरेट कर सकते हैं। अच्छा कार्ड है। साथ के साथ ही बस ये कंडीशन है कि सिर्फ सौ जो फ्यूल पॉइंट्स है वो ही ऐड कर पाएंगे हर एक महीने में on each category. That's point number one. The point number two यहाँ पे ये है कि एक पर्सन का फ्यूल सरचार्ज वेवर है वो भी देखने को मिल जाएगा और जो ढाई सौ रुपए तक पर बिलिंग स्टेटमेंट तक वैलिड रहता है और मिनिमम जो ट्रांजेक्शन है वो चार सौ रुपए तक होना चाहिए। तो इट्स अ गुड कार्ड जो कि उन लोगों को टारगेट करता है जो नॉन मेट्रो सिटीज में रहता है, just like me and you. अगला है हमारा दोस्तों बीपीसीएल का एसबीआई card. यहाँ पे भी जो ज्वाइनिंग फीस है फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ है एंड एनुअल फीस की बात करें तो फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ है। पचास हज़ार तक का आप लंबा खर्चा करोगे तो दोबारा से बैंक जो है आपका फीस चार्ज नहीं करेगा। अगर हम बात करें स्पेशलिटी की तो फोर पॉइंट टू फाइव परसेंट का डिसेंट कैशबैक जनरेट कर सकते हैं आप लोग इस कार्ड के जरिए। बी पी सी एल पे ही यहाँ पे जो रिवॉर्ड आप कमाओगे वो रिडीम कर सकते हैं, मतलब बी पी सी एल के अगर आपके घर के आसपास या ऑफिस के आसपास जो पेट्रोल पंप है तो ही आप इसे अवेल करें, वरना ज़रूरत नहीं है। वन परसेंट का आपको फ्यूल सरचार्ज वेवर भी इस कार्ड पे आपको देखने को मिल जाता है। ऑलराइट, तो हम आ चुके हैं अपने लास्ट कार्ड पे। ये थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल है, मैं सोच रहा था ना डालूं लेकिन फिर भी मैंने डाल दिया। इसका नाम है स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक का super value titanium credit card. साढ़े सात सौ रुपये इसकी ज्वाइनिंग फीस है, एनुअल फीस भी उतनी ही है, लेकिन अगर आप नब्बे हज़ार तक का खर्चा करते हैं तो बैंक वेव ऑफ कर देता है आपकी एनुअल फीस को। यहाँ वन रिपोर्ट पॉइंट को कमाने के लिए आपको डेढ़ सौ रुपये का खर्चा करना पड़ता है भैया। एंड ये पर्टिकुलर कार्ड सूटेबल है फ्यूल के लिए और नहीं भी है, क्योंकि यहाँ पे दो सौ रुपये से दो हज़ार तक की लिमिट में ही आपको पाँच परसेंट का कैशबैक मिलता है और यहाँ पे कोई भी फ्यूल सरचार्ज वेवर देखने को नहीं मिलता है। अच्छी बात इस कार्ड की ये है कि आप इसे किसी भी पेट्रोल पंप पे अवेल कर सकते हैं। आपको ये नहीं देखना कि एच पी सी एल का है, बी पी सी एल का है या किसी और पेट्रोल पंप पे मैं जाऊँ, कहीं पे भी आप अवेल कर सकते हैं इसके रिवॉर्ड पॉइंट्स को, अनटिल अनलेस वहाँ पे मशीन हो पाइन लैब्स की <laughs> एंड सेकेंडली वहाँ के वर्कर्स को समझ में आएगी रिवॉर्ड पॉइंट्स होते क्या है, credit card से किस तरह से पेमेंट लेनी होती है। क्योंकि कई बार मैं देखता हूँ वो लोग एक दूसरे की शक्लें देख रहे होते हैं और उन्हें पता ही नहीं होता कि वो करें तो करें क्या। तो अनफॉर्चुनेटली ये चीज़ होती है credit cards के साथ में। सो दोस्तों ये थे वो सारे के सारे कार्ड्स जिससे आप अच्छा खासा you know cashback generate कर सकते हैं। Let me know in the comment section कि आप अभी कौन सा कार्ड यूज़ कर रहे हैं और किस तरह से आप उसे यूज़ कर रहे हैं और आप फ्यूचर में कौन से credit card को लेने की सोच रहे हैं, specially for the fuel purposes transactions. मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में। अगर आपको कोई भी सवाल है तो आप कमेंट कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Stay to join join this community. I will see you next time guys, bye.